नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। Welcome back to my channel study with neha mam. आज हम पढ़ने वाले हैं संस्कृत क्लास आठवीं की ये बुक है, इसका चैप्टर नंबर 7 भारतजनता अहम। इसके आज हम question answer करेंगे। बहुत ही आसान, बहुत ही सरल भाषा में आज हम इनको पढ़ने वाले हैं। आपको एक बार में ही बहुत ही अच्छे से ये समझ आ जाएंगे। यदि आपने इसका हिंदी अनुवाद अच्छे से नहीं किया है तो आप इससे पहले वाली वीडियो जरूर देखें, क्योंकि question answer तभी अच्छे से याद होते हैं जब आपको इस चैप्टर का हिंदी अनुवाद अच्छे से आता होगा। यदि आपको हिंदी अनुवाद अच्छे से नहीं आता है तो आपको question answer भी अच्छे से समझ नहीं आएंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपने इसका हिंदी अनुवाद अच्छे से कर लिया होगा। अब हम शुरू करते हैं। पाठे दत्तानां पद्यानां सस्वर वाचनम कुरुत। हमने इससे पहले वाली वीडियो में इसके पद्यों का सस्वर वाचन कर लिया है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत। हमको एक पद में, एक शब्द में उत्तर देना है। अब हम इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अहम वसुंधराम किम मन्ये। मैं पृथ्वी को किम यानी कि क्या मन्ये मानती हूँ। अहम वसुंधराम कुटुंबम मन्ये। मैं पूरी पृथ्वी को, संपूर्ण पृथ्वी को अपना परिवार मानती हूँ। मम सहजा प्रकृति का अस्ति। मेरी सहज प्रकृति क्या है। मम सहजा प्रकृति मैत्री अस्ति। मेरा सहज स्वभाव मित्रता है। अहम कस्मात् कठिना भारत जनता अस्मि। अहम मैं कस्मात् किससे कठिन भारत की जनता हूँ। अहम कुलिशात मैं वज्र से भी कठिना यानी कि कठोर, मैं वज्र से भी कठोर भारत की जनता हूँ, अस्मि हूँ। अहम मित्रस्य चक्षुषाम किम पश्यन्ति भारत जनता अस्मि। मैं मित्र की आंखों से किम यानी कि क्या देखने वाली भारत की जनता हूँ। अहम मित्रस्य चक्षुषाम संसारम पश्यन्ति भारत जनता अस्मि। मैं मित्र की आंखों से संपूर्ण संसार को देखने वाली भारत की जनता हूँ। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। प्रश्नानाम उत्तराणि पूर्ण वाक्येन लिखत। अब हमको इन क्वेश्चनों के आंसर पूर्ण वाक्य में देने हैं। भारत जनता अहम कई परिपूता अस्ति। मैं भारत की जनता किसके द्वारा पवित्र हूँ। भारत जनता अहम आध्यात्म सुधा तटिनी स्नानई परिपूता अस्ति। मैं भारत की जनता आध्यात्म रूपी अमृतमयी नदी में स्नान के द्वारा पवित्र हूँ। समम जगत कथम मुग्धम अस्ति। संपूर्ण जगत मुझ पर किस प्रकार से मुग्ध है।
भारत जनतायाः नृत्यै गीतै काव्यैश्च मुग्धम अस्ति। जो पूरा संसार है वह मुझ पर मेरे नृत्य से, मेरे गीत के द्वारा, मेरे काव्य के द्वारा मुझ पर मुग्ध है। अहम किम किम चिनोमि, मैं क्या क्या चुनती हूँ। अहम प्रेमः श्रेयः च उभयम चिनोमि, मैं प्रेम, श्रेय, प्रेम यानी कि रुचिकर, श्रेय यानी कल्याणकारी, उभयम दोनों को चिनोमि चुनती हूँ। अहम कुत्र सदा दृश्य, मैं कुत्र यानी कि कहाँ, सदा यानी कि हमेशा, दृश्य देखी जाती हूँ। अहम विश्वस्मिन जगति सदा दृश्य, मैं संपूर्ण संसार में हमेशा देखी जाती हूँ। समम जगत कई कई मुग्धम अस्ति, संपूर्ण जगत किस किस के द्वारा मुझ पर मुग्ध है। भारत जनता नृत्य गीतै काव्यश्च मुग्धम अस्ति, भारत की जनता नृत्य के द्वारा, गीत के द्वारा, काव्य के द्वारा मुग्ध है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, संधि विच्छेदम पूरयत। हमको संधि विच्छेद करने हैं, शब्द दिए गए हैं, इनका संधि विच्छेद करना है। मैं आपको एक एक शब्द का संधि विच्छेद करके जब अब मैं आपको चैप्टर का हिंदी अनुवाद कराती हूँ तभी बता देती हूँ, इसीलिए बताती हूँ ताकि आपको क्वेश्चन आंसरों में इनका संधि विच्छेद करने में आसानी हो। अब हम देखते हैं विनय उपेता, इसका संधि होगा विनय प्लस उपेता। कुसुमात प्लस अपि, मैंने आपको बताया था इसका संधि कुसुमात अपि। चिनोभ्य उभयम, चिनोमी प्लस उभयम। नृत्यैर्मुग्धम, नृत्यै प्लस मुग्धम। प्रकृतिरस्ति, प्रकृति प्लस अस्ति। लोक क्रीड़ा आसक्तः, लोक क्रीड़ा प्लस आसक्ता। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, विशेषण विशेष्य पदानि मेलयत। यदि आपको ये नहीं पता है कि विशेषण विशेष्य किसे कहते हैं तो मैंने इसकी वीडियो भी बना करके चैनल पर डाली हुई है, आप चैनल पर जा करके देख सकते हैं। अब देखो ये विशेषण शब्द है, ये विशेष्य है। सुकुमारा, भारत जनता, सहजा प्रकृति, विश्वस्मिन जगति, समम जगत, समस्ते संसारे। अब हम समानार्थकानि पदानि मेलयत, इन समान अर्थक समान अर्थ वाले शब्दों का मेल करते हैं। जैसे जगती, इसका अर्थ होता है संसार, और संसार का अर्थ भी होता है संसार, तो दोनों का अर्थ सेम है, ठीक है। कुलिशात यानी कि वज्र, और वज्रात यानी कि वज्र, ठीक है, इनका अर्थ भी सेम है। अब देखो प्रकृति स्वभाव, चक्षुषः नेत्रेण, तटिनी यानी कि नदी, नदी वसुंधराम पृथ्वीम, अब हम इसका लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। उचित कथनानां समक्षम आम, अनुचित कथनानां समक्षम च न इति लिखत। हमको जो कथन सही है उनके सामने आम यानी कि सही या हाँ कह सकते हैं, और जो कथन गलत हैं उनके सामने हमको न यानी कि नहीं लिखना है। अहम परिवारस्य चक्षुषः संसारम पश्यामि, मैं परिवार की आंखों से संपूर्ण संसार को देखती हूँ। आम। समम जगत मम काव्ये मुग्धम अस्ति, संपूर्ण जगत मम काव्ये मेरे काव्यों के द्वारा मुग्ध है या मेरे काव्यों से मुग्ध है। आम। अहम अविवेका भारत जनता अस्मि, मैं अविवेक भारत की जनता हूँ। नहीं, भारत की जनता कैसी है? सुविवेका, तो यहाँ पर आ जाएगा न। अहम वसुंधराम कुटुंबम ने मन्ये, मैं अब पूरी पृथ्वी को अपना परिवार नहीं मानती हूँ। नहीं, भारत की जनता पूरी पृथ्वी को अपना परिवार मानती है। अहम विज्ञान धना ज्ञान धना च अस्मि, मैं विज्ञान रूपी धन वाली और ज्ञान रूपी धन वाली हूँ। आम, हाँ। ये थे आपके चैप्टर नंबर 7 के question answer. उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आए होंगे। एक बार दो बार इन, इनका रिवीजन कर लेना अच्छे से, आपको बहुत ही अच्छे प्रकार से ये याद हो जाएंगे। कम पढ़ें पर रेगुलर पढ़ें, इस बात को मैं हमेशा कहती हूँ। अपनी पढ़ाई में रेगुलरिटी रखें, थोड़ा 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 करने से आपको बहुत ही अच्छे से ये सारी बुक याद हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। धन्यवाद।